हलो गाइज वल्कुम तो माई यूटूब चानल एजी से क्लासेज और आप लोगे लिए मैं 6-10 फुल साइंस के सीरीज लाने वारी जिसमें सब कुछ मैं डील करूंगी उसके लिए पर आप लोगो को लाइक और सब्सक्राइब करना बहुत जादा ज़रूरी है तो कि अगर करते हैं लोग चाप्टे नुट्रिशन इंप्लांट्स जिसका कि हम लोगो यह सब सारा का सारा टॉपिक्स को कवर करना है इसका हम लोग इंट्रोड़क्श्यूं रखिएंगे और नोट्स पर रखिएंगे तो चलो सबसे पहले देखिए थे कि हम लोगो पढ़ना क्या है क्योंकि ये चाप्टर बहुत इंड्रेस्टिंग होने माला है अगर आपको बिना स्किप किये हर एक पोईट को अपको अच्छे से सुनोंगे तो आप लोगो सब कुछ समझ में आचाएगा तो चलो सबसे पहले देखते हैं कि हम लोगों को पढ़ना क्या है तोपिक के बारे देख लेते हैं तो पॉइंट वर्ड डिफ्रेंट वेज ओफ टेगिंग फूट यह हम लोगों का पहला प्रपिक है 2.2 में है डाइजेशिंग इंड हूमन्स 2.3 में है डाइजेशिंग इंग अनिमल्स 2.4 में है फिटिंग आन डाइजेशिंग इंड आयमोलबा तो यह सब टॉपिक को हम लोगों कवर करना है जिसमें कि इस वाले टॉपिक 2.2 में हम लोगों को दो पार मतलब दो वीडियो हम बनाएंगे क्योंकि यह वाला जोपिक ह हम बहुत बढ़ा है तो टोटल हम लोग आप वीडियो होगा इसके उपर इस वाले वीटियो में हम लोग सिर्फ 2.1 के उपर ही बात करेंगे अब हम लोग स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक को स्टार्ट करने के पहले हम थोड़ा सा कुछ इंटोड़क्शन देख लेते ह दा कि हम लोग चैप्टर वन में इस ए क्लास 7 के चैप्टर वड़ में मुड़ कोई भी फोड कोई भी फोड सर्फ सर्फ जी प्लांक्स के गारा फोडोंग से मदद से ही बनता है और जितना भी एनिमलल होता जितना भी Sud होता है from सा का सारा लोग सर्फ प्लांक्स पे डिप प्रूंड होता है हम लोग लोगा बडी होता है हमारा जतना और खीन होता है वक्राइब कर से स नहीं यहांत और क्लासिक्राग जतना अब शिर्चार, at धी स्क्राइबराई रहने रॉट्टे काविफ राके लाय। यह सब हम लोगा components of food कहलाता है तो यह जो components of food होता है वो हम लोगा basically complex components होता है और जब ही कोई complex components simpler कोई भी food को complex components में कभी नहीं ले सकता है अब इसको कुछ इस तरह से समझो कि मान लेते हम लोग एक रोटी खाते हैं तो रोटी हम लोगा एक complex components कहलाएगा और अगर उस रोटी को अगर हम लोग चबाते हैं अच्छा से चबा लेते हैं तब वो बन जाता है एक simpler substance तो जब ही कोई complex components simpler substances में convert हो जाता है तो उसी से हम लोगा digestion का process होता है तो और अब हम लोग को definition से और इच्छा से समझते हैं the breakdown of complex components of food into simpler substances is called digestion जब भी कोई food जो होता है हम लोग का वो complex components से simpler substances तोटता है उसी को हम लोग digestion क्याते है जैसे कि हम आप लोग को बताई कि रोटी है रोटी हम लोग की complex substances है और जब हम लोग उसको अपने mouth के बारे तोड़ते है तब simplest substances में होता है और तब ही हम लोग का digestion हो पाता है तो इस तरह से हम लोग digestion के बारे में देखें अब हम लोग अपना topic स्टार्ट करते है जो कि है different ways of taking food हम लोग जो भी खाना लेते है उसका बहुत अलग अलग मोड है जैसे कि एक hummingbird एक कोई भी bird या एक hummingbird वो अपना खाना कैसे लेती है तो वो फ्लावर में से sweet juices को जिसको नेक्टर कहते है उसको सक परते है उसको चूस कर लेती है कोई भी baby कैसे लेता है तो वो अपनी मा का दूद पीकड लेता है स्नेक अपना खाना कैसे लेगा तो वो निगल कर लेगा तो इससरी से बहुत सारी तरह का mode of nutrition होता है कोई मार कर लेता है कोई चूसता है कोई चबाता है तो इससरी से जितना भी organism होता है सारा का अलग अलग mode of taking food होता है कोई भी भोजन को लेने का तो हम लोगा एक activity था 12.1 तो इसमें हम लोग देखते हैं इस activity को चुकि हम लोगा first activity है तो इससे हम लोग को और अच्छे से समझ में आ जाएगा सबसे पहले name of animal यहां पर जितना भी animal का नाम है kind of food कि वो किस तरह का खाना खाता है mode of fitting और वो कैसे खाता है कैसे feed करता है स्नेल जो कि अलगी खाता है अलगी जो कि green color का होता है जो कि कभी rocks से होता है या आप लोग देखोगे तो कभी तलाब के ऊपर जो green रहता है उसको अलगी कहते है mode of fitting इसका क्या है scrapping from rocks rocks मतलब चटार उससे जो रहता है उसको पूरा खुदर कर खाता है scrapping मतलब होता है खुदर्णा हम उपर लिख देते हैं आपको अगर नोज बना रहे हो तो उन लिख लेना scrapping मतलब होता है खुदर्णा and cheaty cheaty किस तरह को food खाती है तो वो plant का material खाती है और किस तरह से खाती है तो biting सबसे पहले उसको화बती है और फिर उसको चबाती है eagle कि क्या खाता है flesh of prey शिकार करके वो खाता है adding5 किवास तरह किस तरह कर दो होता है Lice मतलब होता है June Blood from the skin of scalp हम लों के सिर्म में जो skin होता है उसमें सब वो blood को क्या करती है? Stuck करती है तो mode of fitting हम लों को देखना है मेंदी मस्की जो मस्की जो क्या करेगा? वो human skin से blood देता है वो भी stuck करेगा House, fly, filth and refuses मतलब होता है की गंदगी गंदीर में वो जाकता है कोई भी चीज को वो stuck करता है चूँसता है Amorba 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 इस चिवालर चैप्टिन के end में हम लों को Amorba के बार में पढ़ना है क्योंकि बहुत ही छोटा-छोटा होता है तीनी aquatic animals चोटे-छोटे पामी में जो जानवे रहते है उसको Amorba खाता है क्यासे लेता है वो सबसे पहले इसको capture करता है अपने body से और इसके बाद फिर उसको swallowing मतलब निगल लेता है python snake जिसमें हम लोग python का बात करें okay में यह बहुत अरग snake आता है पट हम लोग इसमें python का बात करें animal as a whole यह पूरा का पूरा जान्वर को भी जान्वर को वो निकल लेता है swallowing मोड of feeding swallowing तो तरीका होता है वो बिलकुल अलग अलग होता है और इस वाले वीडियो में इससे जादा और कुछ नहीं है हम लोगो यही चीज को पढ़ना था तो 2.1 में हम लोगा इतना ही है और मेरा अगर आप लोगो प्रीवियस का कोई भी वीडियो चाहिए तो वो मेरे प्ले है बिलकुल भी हार्ट नहीं है चलो तक मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में विद नेक्स्ट टॉपिक बाइ चाहिए